नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुनील और आप देख रहे हैं अपना लोकप्रिय यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Sunil Jaswal Bibliophile. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे TGT ARTS Commission 2020 की। दोस्तों, कितनी कट ऑफ जा सकती है इसके बारे में भी हम लोग डिटेल में देखेंगे। और दोस्तों, क्या आप लोग मेरिट में आ सकते हैं? दोस्तों, मेरिट में आने के बाद जो नेक्स्ट प्रोसेस होता है वो क्या होता है इसके बारे में भी हम लोग डिटेल में देखेंगे। क्या मेरिट में आने के बाद आपको जॉब मिल जाती है या फिर इसके बाद कुछ ऐसे स्टेप होते हैं जिनको कंप्लीट करने के बाद आपको जॉब मिलती है। तो इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आप इस वीडियो के लास्ट तक बने रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले पेपर की। दोस्तों, जो TGT ARTS Commission का पेपर था वो मॉडरेट टू डिफिकल्ट आया हुआ था। दोस्तों, जो क्वेश्चन पूछने का स्टाइल था वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा था और काफ़ी हाई लेवल का भी था। दोस्तों, यहाँ पे बात करते हैं जो क्वेश्चंस आए थे वो मिक्सिंग क्वेश्चन थे और यहाँ पे सबसे बड़ी कंफ्यूजन बच्चों को ये होती है कि वो किसी पर्टिकुलर सेक्शन को या किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट को अच्छे तरीके से तैयार कर लेते हैं और बाकी जो उनके सब्जेक्ट होते हैं उनको वो कम फोकस करते हैं, वो कम कम उनकी तैयारी करते हैं। तो पेपर की तैयारी कम होने की वजह से ही पेपर आपके लिए डिफिकल्ट हो जाता है। दोस्तों, यहाँ पे जो पेपर का स्टाइल था, जैसे कि हिस्ट्री इस बार थोड़ी ज़्यादा उन्होंने पूछ ली थी हाई लेवल की, और जैसे अगर आप लोग देखें इंग्लिश और हिंदी का पेपर देखें 2019 में थोड़े कम प्रश्न पूछे गए थे, लेकिन इस बार जो प्रश्न पूछे गए थे वो ओवरऑल उन्होंने ग्रामर को ले लिया था, जिसकी वजह से पेपर का जो स्टाइल था वो चेंज थोड़ा सा चेंज हो गया था। दोस्तों, यहाँ पे जो प्रश्न पूछे जाते हैं वो मिक्सिंग होने की वजह से कभी वो हिस्ट्री के ज़्यादा प्रश्न पूछ लेते हैं, कभी पॉलिटिकल साइंस के और कभी जियोग्राफी के। इस तरह से किसी न किसी सब्जेक्ट के ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं। किसी कई बार जो इस बार ज़्यादा प्रश्न पूछे गए हैं, नेक्स्ट पेपर नेक्स्ट जब पेपर होगा तो उसमें कई बार वो कम पूछ लेते हैं। लेकिन बच्चे जो पेपर की तैयारी करते हैं वो प्रीवियस क्वेश्चन पेपर को ध्यान में रखते हुए तैयारी करते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि जो नेक्स्ट पेपर आता है उसमें थोड़ा आगे पीछे सब्जेक्ट के नंबर आगे पीछे होने की वजह से या फिर क्वेश्चन आगे पीछे होने की वजह से वो कहीं ना कहीं पजल हो जाते हैं। तो दोस्तों, आप लोगों ने अपनी तैयारी को ओवरऑल करना है। और दोस्तों, जो आपके पास ओवरऑल सब्जेक्ट बनते हैं वो ग्यारह सब्जेक्ट बनते हैं, तो उन ग्यारह सब्जेक्ट के ऊपर ही आपको मास्टरी करनी पड़ेगी, तभी आप लोगों का ये कमीशन जो पास हो पाएगा। दोस्तों, कमीशन का जो लेवल है वो काफ़ी ज़्यादा हाई है और आप लोग रेगुलर डिमांड कर रहे हैं कि सर इसके ऊपर जो वीडियो बनाई जाए। अगर आप लोगों को लगता है कि हाँ TGT ARTS Commission के लिए रेगुलर बेसिस पे वीडियो बनाई जाए तो फिर मैं इसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा। आप लोग जब ये डिमांड करेंगे, कमेंट बॉक्स में जब लिखेंगे, तो उसके बाद आपके लिए एक प्रॉपर वे में कोर्स बनेगा। दोस्तों, हिमाचल प्रदेश जीके का क्रैश कोर्स जो है वो स्टार्ट हो चुका है, इसके लिए भी काफ़ी ज़्यादा डिमांड थी और आप लोगों ने जो हिमाचल जीके का जो मटेरियल होता है वो काफ़ी कम होने की वजह से ये क्रैश कोर्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो चलिए अब बात करते हैं कट ऑफ की। दोस्तों, कट ऑफ जो TGT ARTS Commission की है वो मॉडरेट टू डिफिकल्ट पेपर होने की वजह से कट ऑफ काफ़ी नीचे जा चुकी है, लेकिन यहाँ पे एक तरह से ये अप्रोक्सीमेट ही रहेगा। हम लोग श्योर तरीके से नहीं बोल सकते हैं कि कट ऑफ यही आएगी, लेकिन अगर आपका इसमें से आ रहा है, इतने नंबर आ रहे हैं, तो आप लोग जो है वो नेक्स्ट स्टेप की तैयारी कर लें। तो इसके बारे में देख लेते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं जनरल कैटेगरी की।
दोस्तों जो जनरल कैटेगरी की कट ऑफ है वो 48 से लेकर 55 के बीच में जा सकती है। और दोस्तों अगर आप लोगों के 48 या 55 नंबर आ रहे हैं तो आप लोग नेक्स्ट प्रोसीजर जो मैं आपको अभी थोड़ा आगे वीडियो में बताऊंगा कि क्या करना है आप लोगों ने, उसके बाद जाके आप लोग जो वो तैयारी कर सकते हैं। इसके बाद हम लोग बात करते हैं एससी की। दोस्तों एससी की जो कट ऑफ है वो 44 से लेके 49 के बीच में जा सकती है। ओबीसी की कट ऑफ यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों, ये यहाँ पे मैं जनरल की बात कर रहा हूँ, जैसे ओबीसी जनरल में 42 से लेके 48 के बीच में। और दोस्तों अगर जैसे ओबीसी में बीपीएल या फिर आपकी दूसरी सब कैटेगरीज इसमें आ रही हैं तो आप लोग थोड़ा इसमें एक्स्ट्रा लेके ही चलें। तो ओबीसी की कट ऑफ जो है 42 से लेके 48 के बीच में आएगी और एससी की जो कट ऑफ है वो 40 से लेके 45 के बीच में रहेगी। अगर ओवरऑल देखें एससी से लेके जनरल तक देखें तो 40 से लेके 55 के बीच में अगर आप लोगों के नंबर आ रहे हैं तो आपके चांसेस बन चुके हैं कि आप मेरिट में आ सकते हैं। दोस्तों इसमें क्या होता है कि सबसे पहले आपकी कट ऑफ आती है। कट ऑफ आने के बाद आप लोग जो है वो मेरिट के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। दोस्तों जहां पे मैरिज, मेरिट आती है, मेरिट आने के बाद वहां पे आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाता है। दोस्तों जब आपके पास जैसे आप मेरिट में आ गए हैं तो फिर आपको कॉल लेटर आएगा। जब आपको कॉल लेटर घर में आएगा फिर आपको हमीरपुर में काउंसलिंग के लिए जिसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होती है वहां पे आपको बुलाया जाता है। दोस्तों ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो होती है ये 15 नंबर की होती है। जैसे कि इसमें मैं आपको बता देता हूं कि बीएड के नंबर लगते हैं, फिर आपके अगर आपकी ज़मीन कम है, 1 एकड़ से ज़मीन कम है तो वहाँ पे नंबर लगते हैं। सिंगल गर्ल चाइल्ड विडो के लिए और एनएसएस का कैंप हो वहाँ पे भी आपके नंबर लगते हैं, और आपके पास अगर एक्सपीरियंस हो तो वहाँ पे भी नंबर लगते हैं। इस तरह से 15 नंबर जो है वो आपके लगते हैं। लेकिन यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो रहती है वो आपके जो रिटर्न पेपर होता है, जो स्क्रीनिंग टेस्ट होता है जिसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होता है, अगर उसमें आपके नंबर अच्छे हैं तो मैक्सिमम चांसेस बन जाते हैं कि आपको जो जॉब जो है वो मिलने के चांसेस जो है वो बन जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों ने कट ऑफ को भी देख लिया और फिर आपने ये भी देख लिया कि इसमें क्या प्रोसेस होता है। दोस्तों जब मेरिट आती है उसके बाद आपके पास डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होती है, फिर आपको स्कूल में ज्वाइनिंग करने के लिए कॉल लेटर वहाँ पे आ जाता है। तो दोस्तों ये सारे डॉक्यूमेंट्स आप लोगों ने तैयार करने हैं। अगर आप लोगों को लगता है कि आप जॉब एलिजिबल हो सकते हैं मेरिट में तो आप लोग अपने डॉक्यूमेंट जो वो तैयार कर लें। और दोस्तों ये जो वीडियो था मेरा, इसमें मेरा अपना प्रेडिक्शंस है, कहीं भी अगर मान लो आगे पीछे हो जाता है तो वो मैं ज़्यादा श्योर तरीके से नहीं बोल सकता हूँ, लेकिन आप लोग फिर भी इतना मान के चलें। और जब ऑफिशियली आपके पास कट ऑफ आएगी या फिर मेरिट में नाम आएगा तो उसके बाद भी आप लोग अपने डॉक्यूमेंट जो वो तैयार कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स तैयार करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और दोस्तों अगर आप लोगों को लगता है कि आपका पेपर जो वो ठीक तरीके से नहीं हुआ है और आपके नंबर जो वो कम आए हैं तो आप लोग इस चीज़ से घबराएं ना, आप निराश ना हो। दोस्तों नेक्स्ट कमीशन भी आ जाएगा और ये नेक्स्ट कमीशन जो होगा इसके लिए आप पहले से ही अपने आप को प्रिपेयर कर लें। और बहुत सारा ऐसा मटेरियल है इस यूट्यूब चैनल पर जो आपको कमीशन पास करवाने के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है और काफ़ी ज़्यादा इसमें मटेरियल ऐसा भी है कि जो कि पेपर में पूछा जाता है। तो दोस्तों आप अपनी तैयारी को जारी रखें। फिर भी अगर आपके मन में कोई प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करें। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आप लोगों ने मुझे इतना समय दिया, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much दिल से।